हाय गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोग क्लास टेंथ का बोर्ड एग्जाम इस बार दिए थे और आपका कंपार्टमेंट आ गया था और कंपार्टमेंट एग्जाम्स वापस से दिया बट फिर भी कंपार्टमेंट लग गया है, तो अब आगे आपको कंपार्टमेंट कैसे क्लियर करना है उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं। अभी तक इस चैनल पे क्लास टेंथ को लेकर स्पेसिफिक वीडियो नहीं आया था, तो आप लोगों में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया था कि भैया हमारे लिए एक डिटेल वीडियो बताइए, तो उस बेसिस पे हमने आप लोग को यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप क्लास टेंथ में हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइडेड होने वाला है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कि CBSE Private क्या होता है। तो जब स्टूडेंट्स कोई भी क्लास टेंथ में हो या ट्वेल्थ में, लेट्स से क्लास टेंथ के लिए, तो क्लास टेंथ में हो और आपका कंपार्टमेंट आ गया या फेल हो गए और आपने वापस से एग्ज़ाम दिया नहीं पास कर पाए, तो आपको जो है वापस अगले साल जो पेपर होता है उसको एज अ प्राइवेट अप्लाई करना पड़ता है। मतलब इसमें आप स्कूल नहीं जाते हो, स्कूल को फीस नहीं देते हो, बस आप जो है रजिस्ट्रेशन आपका हुआ था पहले से, उसी रजिस्ट्रेशन को वापस से रीसबमिट कराते हो, मतलब वापस से एक छोटा सा पेमेंट करते हो एंड then आपका एग्जाम अगले साल हो जाता है। तो यहाँ पे आप सेकेंड चांस, लेट से कि आपका कंपार्टमेंट है तो आपको सेकेंड चांस Compartment Exam देने का मौका मिलता है। अगर आपका एसेंशियल रिपीट लिख के आ गया था क्लास टेंथ में, आप फेल ही हो गए थे, तो उसमें भी आपको जो है as a failure candidate apply करने का मौका मिलता है, ठीक है। तो इसमें फेल वाला अप्लाई कर सकते हो जिसमें सारे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई करना होता है। अगर आपका सेकेंड कंपार्टमेंट है और आप चाहते हो सारे सब्जेक्ट से देने के लिए, तो आप एज अ फेल अप्लाई करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान दीजिए कि अगर आप क्लास टेंथ में है तो मेरे को ये बताइए कि आप में से कितने लोग क्लास टेंथ में हैं, तो उसके लिए आप वीडियो को लाइक कीजिए जिससे मेरे को पता चले कि इतने सारे स्टूडेंट्स क्लास टेंथ में हैं। और कमेंट में भी लिखिए I am in class tenth, ठीक है। क्या सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट है वो भी बताइएगा, जिससे कि हम लोग उस तरीके के नोट्स आप लोग के लिए यहाँ पे फ्रीली अवेलेबल करा सकते हैं। अब आगे बात करते हैं, आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ये पूछते हो कि हमारा जो क्लास टेंथ का कंपार्टमेंट आ गया तो क्या मुझे वापस से स्कूल जाना पड़ेगा, स्कूल से कोई कनेक्शन? तो आप चाहो तो स्कूल से कोई कनेक्शन नहीं रख सकते, मतलब ये आपके ऊपर है। आप चाहो तो स्कूल वालों के पास जाओगे, बोलोगे कि मेरा वाला जो फॉर्म है वो वापस से अप्लाई करा दीजिए। ये, ये भी स्कूल वाले आपको फोर्स कर सकते हैं कि वापस से क्लास टेंथ वापस दे दो। अगर आपको नहीं मन है वापस से क्लास टेंथ पूरा करने के लिए तो आप केवल Compartment Exam अगले साल डायरेक्टली दे सकते हो। उसके लिए यहाँ पे डिटेल्स में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आप लोग का जो फॉर्म है वो ऑनलाइन आएगा और ऑनलाइन आते ही आप अप्लाई कर सकते हो घर बैठे, या आप साइबर कैफे से अप्लाई कर सकते हो, या आपको सपोर्ट मिल जाएगा ऑनलाइन ही, ठीक है। अब दो कैटेगरीज होता है इसमें, अगर कंपार्टमेंट है तो सेकंड कंपार्टमेंट, मतलब एक कंपार्टमेंट का चांस चला गया, दूसरा कंपार्टमेंट का चांस है जिसका पेपर आपका जो है फरवरी में होगा और फेब मार्च जैसे हुआ था ना वैसे इस समय जो आपके स्कूल में जूनियर्स थे ना, आपके नाइन्थ क्लास में, उनके साथ होगा, बट उसी स्कूल में नहीं होगा, इट्स नॉट मैंडेटरी कि उसी स्कूल में होगा। आपका सेंटर चेंज हो सकता है, आप जिस डिस्ट्रिक्ट में चाहो वहाँ पे सेंटर ले सकते हो, कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है। अगर आप फेल हो गए थे तो आपको सारे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई करना है, प्रिपेयर भी वैसे ही करना है, ठीक है। अब एग्जाम सेंटर मैंने बताया कि आप जहाँ चाहो वहाँ ले सकते हो। लेट से कि आप पापा के साथ थे जम्मू में और पापा की ट्रांसफ़र हो गई कहीं और पे, लेट से गांधीनगर में हो गया, गुजरात आ गए, तो गुजरात में आप पेपर दे सकते हो, ठीक है। वहाँ पे जिस डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हो वो डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना पड़ता है ड्यूरिंग द फॉर्म फिलिंग, ठीक है।
उसके साथ साथ एडमिट कार्ड आपको जो है ऑनलाइन आ जाता है, मतलब एग्जाम्स के लिए एडमिट कार्ड की ज़रूरत है। तो जैसे ही आप ये फॉर्म फिल कर लेते हो CBSE Private वाला Compartment में या फेलियर में, जो भी आपको पसंद आ रहा है, तो उसके साथ साथ आपको एक एडमिट कार्ड मिल जाता है। जब आपका एग्जाम्स का टाइम आता है जनवरी फरवरी के आसपास में आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। फिर उस एडमिट कार्ड के बेसिस पे आप वापस से एग्जाम्स में बैठ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ के डाउट रहता है कि मेरा प्रैक्टिकल का मार्क्स क्या होगा, तो वापस से प्रैक्टिकल एग्जाम्स नहीं होगा, आपका जो प्रीवियस प्रैक्टिकल का मार्क्स था वही आपको एलोकेट हो जाता है, ठीक है। कुछ और चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए कि आप लोग के सिलेबस क्या रहेगा। तो इस बार का सिलेबस थोड़ा चेंज हुआ है और नए पैटर्न्स के हिसाब से पेपर हो रहा है, तो वो हम लोग यहाँ पे अपडेट करेंगे पूरा सिलेबस, उसके बेसिस पे हम लोग आपको गाइड भी कर देंगे कि किस तरीके का सिलेबस रहेगा। बट यहाँ पे आपके रिजल्ट्स के लिए क्या डाउट्स रहता है कि क्या मैं Compartment Exam दूंगा तो केवल मेरे एक सब्जेक्ट के Compartment वाला रिजल्ट आ जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। जब आपका Compartment क्लियर हो जाएगा तो आपको सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे दिखता हुआ एक मार्कशीट आपको मिल जाएगा और यहाँ पे लिखा होगा कि आप पास हो चुके हो, ठीक है। बट यहाँ पे आपको एक जगह लिखेगा प्राइवेट कैंडिडेट, स्कूल के नाम की जगह पे, क्योंकि अब आज आप एज अ प्राइवेट अप्लाई कर रहे हो। अब आप इससे काफ़ी स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि ये सब तो ठीक है भैया, पास हो गए, बट इस हमारा पासिंग ईयर क्या रहेगा? हम तो पहली बार बोर्ड एग्जाम दिए थे 2023 में, तो हमारा पासिंग ईयर क्या 2023 रहेगा या जो वापस पास किए हैं 2024 में तो वो रहेगा? तो पासिंग ईयर आप लोग का 2024 हो जाता है, ठीक है। अगर आप इंप्रूवमेंट देते class 10th का, इंप्रूवमेंट अगर होता तो उस ईयर, उस केस में जो पास हुए थे पहली बार 2023 में, तो वो इंप्रूवमेंट केस में 2023 रहता है, अदरवाइज आप लोग का 2024 रहेगा, ठीक है। अब ड्रेस कोड क्या रहेगा, क्या आपको ड्रेस पहन के जाना पड़ता है एग्जाम सेंटर पे? तो इट्स नॉट मैंडेटरी, आप चाहो तो ड्रेस में भी जा सकते हो या फॉर्मल पहन के जा सकते हो। आप normal jeans and light T shirts पहन के भी जा सकते हो, वो अलाउड रहता है, ठीक है। जीन्स नहीं प्रेफर होता, पैंट ही पहन के जाना होता है, ठीक है। कुछ और चीज़ें बात करते हैं। एक हम लोगों ने आप लोग के लिए Pragati Batch स्टार्ट किया था class 10th के लिए है, ये ध्यान से सुनिएगा। Pragati Batch की जो कॉस्ट है वो 499 है केवल, और 499 में हम लोग पूरे साल आपको गाइड करते हैं, पूरे स्टडी मटेरियल्स के साथ साथ, उसके साथ साथ आपका फॉर्म फिलिंग में भी हम लोग हेल्प करते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आपका एडमिट कार्ड हम लोग आपको दे देते हैं, आप केवल प्रिंट आउट लेके एग्जाम्स में बैठ सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप एक प्रोवाइड करते हैं जिसमें आपके साथ साथ बाकी स्टूडेंट्स भी होते हैं और उनके साथ हम लोग की मीटिंग्स होती है संडे को, ठीक है, जिसमें हम बताते हैं आपको कि क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है, और आप लोग को नोट्स भी व्हाट्सएप ग्रुप में मिलते रहते हैं। ये प्राइवेट है, ऐसा नहीं है कि आप ये चीज़ नहीं करते हो तो हम लोग नहीं प्रोवाइड करेंगे। यूट्यूब पे हर एक चीज़ आता रहता है, बट यहाँ पे आपको प्राइवेटली फोकस की जाती है, ठीक है। संडे को आप डायरेक्टली लाइव इंटरेक्ट करते हो, हम लोग से कोई क्वेरी है तो कॉल पे भी डिस्कस कर लेते हो। तो इसका लिंक नीचे है, आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। होपिंग that आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.